हम कांचन में आपका स्वागत आज हम करने वाले है जमबो प्रॉंस मस मसाला और इस जम ब्रॉंस को अब घर केसे ग्लिंग करें इसे भी बताने वाली हूं जो रेशेपी बनती है ना सच में बहुत टेक्ष्टिप बनती है वीडियों ला सकते हैं चुरूत फिर रेशेपी बनाना स्टार्ट करते हैं प्रॉंज लेते आप देख सकते हों बड़े वाले प्रॉंज है मार्कर से लान के बाद इसे मैंने तीन से चार पान अच्छे तरह से वाश किया था आपको अच्छे तरह से वाश करना है अब हम इसे क्लीन करेंगे यहाँ पर मैंने लिए एक सीजर और सीजर से हम इसके पेर काटेंगे आप दिख सकते हो इस तरह से इसमें बहुत काटे होते हैं तो ध्यान से काटना है अब हम इसका नीचे का भाग काट लेंगे इस फ्रॉंस का में शेल रखने वाली हूँ आप चाहे तो शेल भी निकाल सकते हो लेकिन शेल के साथ जो क्रेवी बनती है ना पोर्ट टेस्टी बनती है इसरे में रखने वाली हूँ उसका मूखा पर भाग हम काट लेंगे इस तरह से अंदर से कोट देंगे और इसे हम उपन कर लेंगे उसके अंदर जो काला बाला धागा होता ना उससे आपको निकालना है निचे से भी हम उसे कट कर लेंगे प्रांस को हमने अच्छे तरह से कट कर लिया है इसको उपर में रखाने वाली हूँ हल्दी और नमक और इसे हम मैड़िट होने के लिए छोड़ देंगे आदे से एक घंटे के लिए प्राश्बिय मरच दर से मैरने ठुवा है मसाला बनने के लिए हमें ट्राय कोकोनट ओनियन टोमैटो दनिया और गड़ी परता जो मसाला बनने के लिए मैंने सामान लिया है ना उसे मिक्सल में ग्राइंड कर लूँगी भुनना नहीं है डारेक्ली ग्राइंड करना है अब इसमें एड करने वाली हूँ तो मसाले को हमें अच्छी तरह से भुनना है अब इसमें एड करने वाली हूँ धना जीरा पाउडर वन टेबल स्पूल गार्लिक और जिंजर की पेस्ट और वापस हम इसे भुनेंगे मसाला हम रिशेतर से फ्राय हुआ है इसमें एड करनेंगे सुखे मसाले लाल मिर्शी पाउडर गरम मसाला पाउडर हल्दी पाउडर मसाला आपके हिसाब से आपे कम जादा कर सकते हो और मसाला डालने के बाद हम इसे 2-3 मिट लिए अच्छे तरसे भुनने वाले हैं जब तक साइड से ओईल नहीं निकलता ना तब तक हम भुनेंगे मसाला हमारा च्छे तरसे फ्राई हुआ है इसमें एड करने वाली हूँ हमारा प्रॉंस और प्रॉंस डालने के बाद प्रॉंस को भी हम मसाले में भून लेंगे और दस से पंद्रा मिनिट के लिए हम इसे स्लो गैस फे पकाने वाले हैं क्योंकि उसके उपर हमने शेल रखा है ना तो प्रॉंस पकने के लिए थोड़ा ज्यादा टैम लगेगा आप चाहे तो जो हमने शेल रखा है ना उसे निकाल भी सकते हो दोनों साथ जो हमरा प्रावन से न अच्छी तरसे पक गया है हम इसे पलट देंगे यहाँ पे हमारा सुका जब वो प्रॉंस काने के लिए रेडी हो चुका है हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे आप देख सकते हो कितना यम्मी दिख रहा है तो चलो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जब वो प्रॉंस काने के लिए रेडी हो चुका हैं आप चाहे तो आप इस रेसिपे में ग्रेवे भी रख सकते हो आप रेसिपे घर पे जरूर राय कीजिए और आपके अनवों मेरे साथ शेयर कीजिए नव मित किशन देखने के पीजिए और मेरे जाएं को स्क्राइब करना ना बूले